बैक दोस्तों, बिज़टेक में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, जो पिछले दिन की tech news थी वो मैं आपको दे नहीं पाया था। दरअसल आसपास काफ़ी ज़्यादा नॉइज आ रहा है और बगल मोहल्ले में शादी भी हो रही है, जिसकी वजह से मैं tech news शूट नहीं कर पाया दोस्तों, तो इसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। और आज की भी tech news काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को पूरा वॉच करना। और सबसे इंपॉर्टेंट tech news मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो को ज़रूर से वॉच करना दोस्तों। और रोज़ तो बोलता ही रहता हूँ, तो नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब मार के जाना। तो बिना देर के वीडियो पर चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले न्यूज़ Xiaomi की तरफ से निकल के आ रही है। पिछले दिन यानी 23 अप्रैल को Xiaomi का Mi Ultra finally India में लॉन्च हो गया था दोस्तों। और जो इसकी 12GB 256GB variant थी वो आपको 17,000 में लॉन्च की गई थी इंडिया में। और साथ में दोस्तों जो इसका मेन हाईलाइट है वो है इसका कैमरा। इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर और साथ में 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा सेंसर देखने को मिलने वाला है। तो जो लोग भी कैमरा के व्यू एंगल से इस फोन को लेना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। साथ में इसमें आपको प्रोसेसर के तौर पर स्नैपड्रैगन 888 का चिपसेट भी दिया गया है। वैसे इसकी प्राइस 70,000 रखी गई है, तो कितने लोग इससे एग्री करते हो कि 70,000 के प्राइस रेंज में Xiaomi ने ये फ़ोन लॉन्च किया है, तो उसे यह कम थोड़ा और करना चाहिए था या इस प्राइस सेगमेंट में यह फ़ोन बढ़िया है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना। दोस्तों अगली न्यूज ओप्पो की तरफ से निकल के आ रही है। Oppo A53s finally India में 27 अप्रैल को लॉन्च होने वाला है दोस्तों। और खास बात यह है कि इसमें आपको स्पेसिफिकेशन के तौर पर प्रोसेसर में आपको MediaTek का 700 चिपसेट देखने को मिलने वाला है। और साथ में दोस्तों इसमें आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल सकती है। लेकिन जो मेन हाईलाइट है वो इसका प्राइस। ओप्पो की तरफ से कुछ खबर आ रही है दोस्तों कि ओप्पो इसका प्राइस आपको 15,000 से नीचे के रेंज में देखने को मिल सकता है। तो इंटरेस्टिंग लॉन्च है वो भी 27 अप्रैल को। और वैसे ओप्पो ने ऑलरेडी A74 कुछ दिन पहले इंडिया में लॉन्च किया था, तो उससे कितने लोगों ने परचेज किया मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना। और इसकी लॉन्च होने के बाद जैसी प्राइस रिवील्ड होती है तो मैं फिर इस पर आपको अपडेट कर दूंगा, सो don't worry. दोस्तों अगली न्यूज भी Xiaomi की तरफ से निकल के आ रही है। Xiaomi का सब ब्रांड Mi ने फाइनली इंडिया में उनका सबसे जो फ्लैगशिप रेंज का टीवी है उसको लॉन्च कर दिया है, Mi QLED TV 75 inch. और दोस्तों यह सबसे पहला टीवी है जो Mi ने कम दामों में अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ इसको लॉन्च किया है। इसमें आपको जो अदर टीवी में सारे स्पेसिफिकेशन मिलते हैं उसमें भी आपको देखने को मिलने वाला है। और पिछले tech news में मैंने आपको सारे स्पेसिफिकेशन बता ही दिया था, तो फिर से मैं बता दे रहा हूँ। इसमें आपको HDR10 का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है, साथ में 4K ultra HD आप इसमें देख पाएंगे। और ऑडियो के लिए इसमें आपको डॉल्बी ऑडियो विजन देखने को मिलने वाला है। और साथ में यह टीवी फुल बेजललेस भी है दोस्तों। तो इंटरेस्टिंग लॉन्च तो था ही। और साथ में इसकी जो प्राइस है वो 1,20,000 के प्राइस रेंज में रखी गई है इंडिया में। तो जो भी अदर टीवी है जैसे सैमसंग और बाकी अदर कंपनी है OnePlus, उसके कंपेरिजन में अगर इस टीवी को देखें तो दोस्तों यह टीवी काफ़ी सस्ता है और स्पेसिफिकेशन के तौर पर भी काफ़ी अच्छा है। वैसे जो लोग भी इसे परचेज करना चाहते हैं 27 अप्रैल को यह सेल में जाएगा, तो आप लोग इसे परचेज कर पाओगे। वैसे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना कि कितने लोग इस टीवी को परचेज कर रहे हो और कितने लोग इसकी प्राइस से काफ़ी हद तक एग्री करते हो कि इस प्राइस में मी ने काफ़ी सही किया इसको लॉन्च करके, यह भी मुझे ज़रूर बताना। दोस्तों अगली न्यूज इन्फिनिक्स की तरफ से निकल के आ रही है। infinix hot 10 play जो पिछले दिन इंडिया में लॉन्च हुआ था, अब उसकी सेल 26 अप्रैल से इंडिया में स्टार्ट होने वाली है दोस्तों। और साथ में यह फ्लिपकार्ट एक्सक्लूसिव भी होने वाला है। तो जो लोग भी इसे परचेज करना चाहते हैं, यह आपको एंट्री लेवल के प्राइस में अवेलेबल होने वाला है 10,000 से नीचे ही। और साथ में इसमें आपको 6000 mAh की लॉन्ग लास्टिंग बैटरी देखने को मिलने वाली है। तो जो लोग भी लेना चाहते हैं 26 अप्रैल से सेल में आप इसे परचेज कर सकते हैं। दोस्तों अगली न्यूज iQOO की तरफ से निकल के आ रही है और यह न्यूज काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है दोस्तों। iQOO 7 26 अप्रैल को इंडिया में लॉन्च हो ही रहा है और साथ में इसकी कुछ प्राइस की डिटेल्स भी बाहर आ गई है। यह आपको 35,000 to 40,000 के प्राइस में देखने को मिल सकता है। तो जो भी इसका कंपटीटर है जैसे OnePlus 9, उसको यह काफी टक्कर देने वाला है दोस्तों। और प्रोसेसर के तौर पर आपको इसमें स्नैपड्रैगन 870 और OnePlus 9 में 888 प्रोसेसर, तो ज़्यादा कुछ डिफरेंस तो है नहीं। तो कितने लोग इसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर करके बताना। और ये भी बताना कि iQOO 7 OnePlus 9 को टक्कर दे पाएगा कि नहीं, यह मुझे ज़रूर मेंशन करना। तो 26 अप्रैल को लॉन्च होता है, फिर इसकी प्राइस रिवील होगी, फिर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों आज की tech news बस इतनी ही थी। तो जिन लोगों को यह tech news पसंद आता है तो प्लीज़ यार लाइक शेयर और कमेंट मारना। और यह मुझे जरूर मेंशन करना कि आज की जितनी भी tech news थी उसमें से कौन सा tech news आपको सबसे बढ़िया लगा। और साथ में जो लोग भी नए हो, जो हमारे चैनल को रेगुलर विजिट कर रहे हैं, हमारे वीडियोज वॉच कर रहे हैं, वो यार थोड़ा सा चैनल को सब्सक्राइब मारो और अपने भाई को सपोर्ट करो, क्योंकि मुझे थोड़ा सब्सक्राइबर की ज़रूरत है। तो चैनल को एकदम सब्सक्राइब मारी के जाओ। और साथ में मुझे यह भी बताना कि tech news के अलावा और किस तरह के वीडियोज आपको अच्छी लगती है, यह मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। और कल संडे है ही, तो मैं फीचर्स वीडियो बनाऊंगा, तो उसको भी आप वॉच कर सकते हो। और जिन लोगों ने हमारा कल का tech news नहीं देखा, मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप उसको वॉच कर सकते हो। और पिछले दिन तो मैं tech news दे नहीं पाया था, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि आसपास काफ़ी ज़्यादा शोर चल रहा है, तो जिसकी वजह से मैं शूट नहीं कर पाता हूँ tech news, तो इसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। और जो भी हमारे सब्सक्राइबर है तो थोड़ा सा हताश नहीं हो, क्योंकि मैं यहाँ पर as a long term YouTube पर काम करने आया हूँ, तो मैं आपको रेगुलर tech news देने वाला हूँ। तो don't worry, अगर देर भी हो जाता है तो थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट मत होना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।